नमस्कार, Money nine के वीकेंड स्पेशल शो कंपनीनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर। कंपनीनामा एक ऐसा शो है जिसमें हम आपको कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी बीते कारोबारी हफ्ते यानी सोमवार से शुक्रवार की तमाम बड़ी खबरों की जानकारी देते हैं। साथ ही विवादों से जुड़ी खबरों से भी रूबरू करवाते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए। तो शुरू करते हैं इस हफ्ते की खबरों का सफर कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी सुर्खियों के साथ। चलते हैं पहली खबर की तरफ। Aditya Birla fashion and retail यानी AB Fashion के बोर्ड ने Madura Fashion and Lifestyle के डीमर्जर को मंजूरी दे दी है। Madura Fashion के कारोबार को आदित्य बिरला लाइफस्टाइल ब्रांड्स यानी A B L B L में ट्रांसफर किया जाएगा। AB Fashion के शेयरधारकों को अपने हर एक शेयर के बदले में A B L B L का एक शेयर मिलेगा। डीमर्जर की यह प्रक्रिया पूरी होने के बाद A B L B L की अलग से स्टॉक एक्सचेंजों पर लिस्टिंग करवाई जाएगी। बाईस अप्रैल को AB Fashion का शेयर करीब साढ़े चार फीसदी की मजबूती के साथ दो सौ इकतालीस रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। दूसरी खबर, Ultratech Cements के बोर्ड ने इंडिया सीमेंट्स की परली महाराष्ट्र में स्थित ग्राइंडिंग यूनिट के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है। एक दशमलव एक एम टी पी ए की ग्राइंडिंग यूनिट के लिए दोनों कंपनियों में तीन सौ पंद्रह करोड़ रुपए की रकम में सौदा तय हुआ है। इसके अलावा बोर्ड ने अधिग्रहण के बाद परली में एक सौ छियासठ दशमलव चार करोड़ रुपए की लागत से एक दशमलव दो एम टी पी ए और तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए की लागत से धुले महाराष्ट्र में एक दशमलव आठ एम टी पी ए क्षमता विस्तार को भी मंजूरी दे दी है। नया प्लांट खरीदने की खबर से बाईस अप्रैल को Ultratech Cements का शेयर करीब सवा दो फीसदी की मजबूती के साथ नौ हजार पाँच सौ उनहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर और इंडिया सीमेंट्स का शेयर करीब दो फीसदी गिरकर दो सौ बीस रुपये पाँच पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। तीसरी खबर, सरकारी फर्टिलाइजर कंपनी NFL को सरकार से नवरत्न कंपनी का दर्जा मिल गया है। यह दर्जा मिलने के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी यूरिया उत्पादक कंपनी ऑपरेशनल तौर पर ज्यादा फ्रीडम के साथ काम कर पाएगी। इस कैटेगरी की कंपनियां अपने नेटवर्थ का पंद्रह फीसदी तक बिना अप्रूवल के सिंगल प्रोजेक्ट पर खर्च कर सकती हैं। खबर के चलते बाईस अप्रैल को NFL का शेयर करीब पौने छह फीसदी की बढ़त के साथ एक सौ दो रुपये सत्तर पैसे के भाव पर बंद हुआ था। चौथी खबर, online food delivery company Zomato से खाना ऑर्डर करना अब महंगा हो गया है। Zomato ने अपनी प्लेटफॉर्म फीस पच्चीस फीसदी बढ़ाकर पाँच रुपये प्रति ऑर्डर कर दी है। पिछले साल अगस्त में कंपनी ने दो रुपये से प्लेटफॉर्म फीस लगाने की शुरुआत की थी और बाद में अक्टूबर में इसे बढ़ाकर तीन रुपये कर दिया था। नए साल से एक दिन पहले रिकॉर्ड फूड ऑर्डर से उत्साहित होकर कंपनी ने जनवरी दो हज़ार चौबीस में प्रमुख बाजारों में प्लेटफॉर्म फीस को तीन रुपये प्रति ऑर्डर से बढ़ाकर चार रुपये कर दिया था। नई प्लेटफॉर्म फीस सभी ग्राहकों पर लागू होगी, यानी गोल्ड मेंबर्स को भी ये फीस देनी होगी। उधर स्विगी पहले से ही अपने ग्राहकों से पाँच रुपये प्रति ऑर्डर के दर पर फीस वसूल रही है। इस बीच कंपनी ने अपनी intercity food delivery service Intercity Legends को सस्पेंड कर दिया है। खबर के चलते बाईस अप्रैल को Zomato के शेयर में करीब सवा दो फीसदी की बढ़त के साथ एक सौ तिरानवे रुपये चालीस पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति हुई।
पांचवी खबर, देश की सबसे बड़ी एयरलाइन IndiGo की पेरेंट कंपनी इंटरग्लोब एविएशन ने इलेक्ट्रिक एयर टैक्सी सर्विस शुरू करने के लिए यू एस की कंपनी आर्चर एविएशन के साथ करार किया है। इस करार के तहत दोनों कंपनियां दो हज़ार छब्बीस में दिल्ली के कनॉट प्लेस यानी सी पी से गुरुग्राम के लिए सात मिनट की सेवाएं शुरू करेंगी। आर्चर एविएशन के अधिकारियों के अनुमान के मुताबिक कंपनी के फाइव सीटर ई वी टोल विमान की मदद से सात मिनट की इस उड़ान का दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये किराया हो सकता है। दोनों कंपनियां दिल्ली की तरह मुंबई और बेंगलुरु में भी इस तरह की टैक्सी सेवा शुरू करेंगी। खबर के चलते बाईस अप्रैल को IndiGo का शेयर करीब साढ़े चार फीसदी की मजबूती के साथ तीन हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। छठी खबर, सोमवार बाईस अप्रैल को खबर थी कि मार्केट रेगुलेटर सेबी ने देश की सबसे बड़ी कमोडिटी एक्सचेंज M C x को क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के मिनी कॉन्ट्रैक्ट्स में ऑप्शन ट्रेडिंग को मंजूरी दे दी है। इन दोनों कमोडिटीज के मिनी कॉन्ट्रैक्ट्स में मंगलवार तेईस अप्रैल से ऑप्शंस ट्रेडिंग की शुरुआत होगी। ऑप्शंस ट्रेडिंग को मंजूरी की खबर से बाईस अप्रैल को M C x के शेयर में करीब तीन फीसदी की मजबूती के साथ तीन हजार नौ सौ दो रुपये पर कारोबार का अंत हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर तीन हजार नौ सौ उनसठ रुपये तक भी उछल गया था। सातवीं खबर, सोमवार बाईस अप्रैल को बंद हुए Vodafone Idea के एफ पी ओ को तीसरे दिन निवेशकों से जबरदस्त रिस्पांस मिला। बिडिंग के आखिरी दिन ये एफ पी ओ कुल साढ़े छह गुना के आसपास भरकर बंद हुआ। अठारह हजार करोड़ रुपए के इस एफ पी ओ को क्यू आई बीज यानी संस्थागत निवेशकों से सबसे ज्यादा करीब साढ़े सत्रह गुना बोलियां मिली। वहीं एन आई ए का हिस्सा करीब सवा चार गुना और रिटेल निवेशकों का कोटा सबसे कम केवल शून्य दशमलव नौ एक गुना ही भर पाया। खबर के चलते बाईस अप्रैल को Vodafone Idea का शेयर बारह रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर एकदम सपाट बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर बारह रुपये दस पैसे तक भी फिसल गया था। एफ पी ओ को निवेशकों से उम्मीद से बेहतर रिस्पांस मिलने से तेईस अप्रैल को Vodafone Idea का शेयर करीब पौने बारह फीसदी की तेजी के साथ चौदह रुपये चालीस पैसे पर बंद हुआ, क्योंकि नुवामा की एक रिपोर्ट के मुताबिक एफ पी ओ के तहत जारी शेयरों से कंपनी का फ्री फ्लोट बढ़ेगा और इससे अगस्त में होने वाले एम एस सी आई इंडेक्स में रिव्यू में ये शेयर इंडेक्स का हिस्सा बन सकता है। वहीं भारती एयरटेल के शेयर ने भी तेईस अप्रैल को तेरह सौ इक्यावन रुपये की नई रिकॉर्ड ऊंचाई को छुआ और करीब चार फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ। गुरुवार पच्चीस अप्रैल को Vodafone Idea के एफ पी ओ के तहत जारी करीब सोलह सौ छत्तीस करोड़ शेयरों की बाजार में लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग पर निवेशकों का ठीक ठाक पैसा बना है। NSE पर Vodafone Idea का शेयर तेरह रुपये पचहत्तर पैसे के दाम पर खुला, जो कि ग्यारह रुपये के इशू प्राइस से पच्चीस फीसदी प्रीमियम पर है। साथ ही खबर यह भी थी कि एफ पी ओ से मिली पूंजी के बावजूद Vodafone Idea को कामकाज चलाने के लिए अतिरिक्त कर्ज जुटाने के लिए और चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी को बैंकों से तभी कर्ज मिलेगा जब बैंक कर्ज की वापसी को लेकर पूरी तरह आश्वस्त होंगे और इसके लिए बैंक कंपनी से कर्ज वापसी का रोड मैप भी मांग सकते हैं। दिसंबर दो हज़ार तेईस के अंत तक कंपनी पर करीब सवा दो लाख करोड़ रुपए का कर्ज था। पच्चीस अप्रैल को कारोबार के अंत पर चौदह रुपये चालीस पैसे की ऊंचाई छूने के बाद Vodafone Idea का शेयर पौने छह फीसदी चढ़कर तेरह रुपये पिचासी पैसे पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर ग्यारह रुपये नब्बे पैसे तक भी फिसल गया था। आठवीं खबर, टाटा ग्रुप की होल्डिंग कंपनी Tata Sons ने बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई से IPO लाने के नियम में रियायत की मांग की है। दरअसल टाटा समूह ने बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई से उस नियम में छूट मांगी है जिसके तहत उसे समूह की होल्डिंग कंपनी और एनबीएफसी Tata Sons को शेयर बाजार में लिस्ट कराना होगा। रिजर्व बैंक के नियमों के तहत दिग्गज एनबीएफसी कंपनियों का शेयर बाजार में लिस्ट होना जरूरी है और Tata Sons को सितंबर दो हज़ार पच्चीस तक शेयर बाजार में लिस्ट होना अनिवार्य है। लेकिन अब टाटा समूह ने आरबीआई से इस नियम पर छूट मांगी है क्योंकि Tata Sons ने अपनी ग्रुप कंपनी टीसीएस में हिस्सा बिक्री से नौ हज़ार करोड़ रुपए की रकम जुटाई है, जिससे कर्ज में भारी मात्रा में कमी हो गई है। नियमों के मुताबिक कंपनी को अनिवार्य लिस्टिंग से बचने के लिए आरबीआई की अपर लेयर यानी दिग्गज एनबीएफसी की सूची से बाहर होना होगा और इसके लिए कंपनी को अपने कर्ज को पूरी तरह खत्म करना होगा। खबर के चलते बाईस अप्रैल को टाटा केमिकल्स का शेयर करीब एक फीसदी चढ़कर एक हजार एक सौ तेरह रुपये पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर ग्यारह सौ रुपये के नीचे भी लुढ़क गया था। इस IPO से टाटा केमिकल्स को सबसे ज्यादा फायदा होने की उम्मीद लगाई गई थी। नौवीं खबर, Paytm ने Yes Bank में अपने सारे मर्चेंट्स शिफ्ट कर दिए हैं। Paytm की पेरेंट कंपनी एक सौ सत्तानवे कम्युनिकेशंस ने पिछले महीने National Payments Corporation of India यानी एनपीसीआई के निर्देश के बाद अपने प्लेटफॉर्म पर मर्चेंट हैंडल्स को Yes Bank में ट्रांसफर कर दिया है। फर्म के फाउंडर विजय शेखर शर्मा ने कहा कि मर्चेंट्स का माइग्रेशन पूरा हो गया है और सिस्टम Yes Bank के बैकएंड पर चल रहा है। इसके अलावा खबर यह भी थी कि कंपनी ने यूपीआई और यूपीआई पेमेंट पर क्रेडिट कार्ड के लिए दो नए साउंड बॉक्स डिवाइस लॉन्च किए हैं। कंपनी के फाउंडर विजय शेखर शर्मा ने ऐलान किया है कि इन प्रोडक्ट्स को पूरी तरह से भारत में बनाया गया है। कंपनी का दावा है कि नए साउंड बॉक्स बेहतर साउंड क्वालिटी और बैटरी लाइफ के साथ आते हैं। ये साउंड बॉक्स हाई नॉइस के दौरान भी काम करते हैं। इनमें दस दिनों की लंबी बैटरी लाइफ मिलती है। साथ ही high speed four G network connectivity भी मिलती है। इन खबरों के चलते तेईस अप्रैल को Paytm का शेयर करीब डेढ़ फीसदी चढ़कर तीन सौ तिरासी रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। दसवीं खबर, मंगलवार तेईस अप्रैल को Indraprastha Medical के शेयर ने दो सौ अस्सी रुपये पचास पैसे की रिकॉर्ड ऊंचाई को छुआ। दरअसल क्वांट म्यूचुअल फंड ने क्वांट स्मॉल कैप फंड के जरिए सोमवार बाईस अप्रैल को दो सौ उनचास रुपये उनसठ पैसे के भाव पर Indraprastha Medical के साढ़े पांच लाख शेयर खरीदे हैं। स्टॉक एक्सचेंज पर मौजूद जानकारी के मुताबिक क्वांट स्मॉल कैप फंड की ओर से Indraprastha Medical की शून्य दशमलव छह फीसदी हिस्सेदारी करीब पौने चौदह करोड़ रुपए में खरीदी गई है। कारोबार के अंत पर शेयर करीब साढ़े तेरह फीसदी के बड़े उछाल के साथ दो सौ अठहत्तर रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। सीमेंट कारोबार में नंबर वन पर पहुंचने के लिए अदानी समूह बड़ा निवेश करने की तैयारी में है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अदानी ग्रुप की तरफ से Ambuja Cements में करीब नौ अरब डॉलर का निवेश किया जा सकता है और ये निवेश मौजूदा क्षमता बढ़ाने के साथ साथ कई जगहों पर दूसरी छोटी इकाइयों के अधिग्रहण के लिए भी हो सकता है। फिलहाल Ambuja Cements की सालाना सीमेंट उत्पादन क्षमता करीब आठ करोड़ टन है और अदानी समूह इसे बढ़ाकर अठारह करोड़ टन तक पहुंचाना चाहता है। फिलहाल करीब पंद्रह करोड़ टन की सालाना क्षमता के साथ Ultratech Cements देश में सबसे ज्यादा सीमेंट उत्पादन करती है। खबर के चलते तेईस अप्रैल को Ambuja Cements का शेयर करीब साढ़े तीन फीसदी चढ़कर छह सौ सैंतीस रुपए पर और Ultratech Cements का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर नौ हजार पाँच सौ पच्चीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था।
बारहवीं खबर, एक्टिव पार्टिसिपेंट्स को प्रोत्साहित करने के लिए चौबीस अप्रैल से NSE ने निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी की एफ एन ओ ट्रेडिंग पर कोई ट्रांजैक्शन चार्ज नहीं लगाने की घोषणा की है। NSE की ओर से निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी के वायदा बाजार के सौदों पर इकतीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक कोई ट्रांजैक्शन चार्ज नहीं लगाया जाएगा। खबर के चलते चौबीस अप्रैल को NSE की प्रतिद्वंदी एक्सचेंज BSE का शेयर करीब दो फीसदी गिरकर तीन हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर तीन हज़ार सत्तर रुपये के स्तर तक भी फिसल गया था। तेरहवीं खबर, Power Grid ने N T P C, N H P C, D V C, C P R I की जे we company N H P T L में तीस फीसदी अतिरिक्त हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है। कंपनी की ओर से हर इन चार कंपनियों से साढ़े सात फीसदी हिस्सेदारी खरीदी जाएगी। सौदे के बाद N H P T L में कंपनी की हिस्सेदारी बीस फीसदी से बढ़कर पचास फीसदी हो जाएगी, जबकि इन चारों कंपनियों का हिस्सा बीस फीसदी से घटकर साढ़े बारह फीसदी हो जाएगा। खबर के चलते चौबीस अप्रैल को Power Grid का शेयर करीब पौने दो फीसदी की मजबूती के साथ दो सौ नब्बे रुपये दस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। चौदहवीं खबर, रियल एस्टेट कारोबार से जुड़ी कंपनी Puravankara को मुंबई के पाली हिल इलाके में एक रेजिडेंशियल सोसाइटी के रीडेवलपमेंट के लिए प्रिफर्ड डेवलपर के रूप में चुना गया है। इस प्रोजेक्ट में चार दशमलव एक शून्य lakh square feet carpet area develop किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट की संभावित ग्रॉस डेवलपमेंट वैल्यू दो हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा आकी गई है, क्योंकि पाली हिल में ज़मीन की कीमत एक से सवा लाख रुपए प्रति वर्ग फुट के आसपास मानी जाती है। खबर के चलते चौबीस अप्रैल को Puravankara का शेयर पाँच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर तीन सौ सतहत्तर रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। पंद्रहवीं खबर, देश की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज यानी R I L ने कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स और होम अप्लायंसेज कारोबार में पकड़ मजबूत करने के लिए कमर कस ली है। इस मार्केट में अपने ब्रांड वाइजर को प्रमोट करने के लिए R I L ने प्रोडक्शन एग्रीमेंट के लिए डिक्सन टेक्नोलॉजीज और मिर्क इलेक्ट्रॉनिक्स जैसी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों के साथ बातचीत शुरू कर दी है और आगे चलकर खुद के प्लांट भी लगाएगी। सोमवार बाईस अप्रैल को R I L की ओर से घोषित किए गए चौथी तिमाही के नतीजों में ये जानकारी दी गई है। खबर के चलते चौबीस अप्रैल को R I L के शेयर में आधा फीसदी से ज्यादा की गिरावट के साथ दो हजार नौ सौ एक रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर कारोबार का अंत हुआ। वहीं डिक्सन टेक का शेयर पांच फीसदी चढ़कर आठ हजार एक सौ बावन रुपये पर बंद हुआ और इंटरडे में शेयर ने आठ हजार दो सौ रुपये का रिकॉर्ड उच्चतम स्तर भी छुआ था। साथ ही रिलायंस जियो डेटा खपत के मामले में सबसे बड़ा मोबाइल ऑपरेटर बन गया है। जियो ने यह मुकाम चाइना मोबाइल को पीछे छोड़कर हासिल किया है। ग्लोबल एनालिटिक्स फर्म्स एफिशिएंट की एक रिपोर्ट के अनुसार पिछली तिमाही में जियो का कुल डेटा ट्रैफिक चालीस दशमलव नौ एक्साबाइट दर्ज किया गया। वहीं दुनिया में डेटा ट्रैफिक में अब तक नंबर वन कंपनी रही चाइना मोबाइल लुढ़क कर नंबर दो पोजीशन पर पहुंच गई। उसके नेटवर्क पर डेटा खपत तिमाही में चालीस एक्साबाइट से भी कम रही। ग्लोबल स्तर पर एक सौ आठ मिलियन कस्टमर्स के साथ जियो सबसे ज़्यादा फाइव जी कस्टमर्स वाली दूसरी टेलीकॉम कंपनी है। जियो के कुल वायरलेस डेटा ट्रैफिक का अट्ठाईस फीसदी से ज़्यादा हिस्सा अब फाइव जी यूजर्स कंज्यूम कर रहे हैं। पच्चीस अप्रैल को खबर थी कि कंपनी के स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म जियो सिनेमा ने ओ टी टी के क्षेत्र में एक नई जंग की शुरुआत कर दी है। असल में जियो सिनेमा ने उनतीस रुपये प्रति महीने का सब्सक्रिप्शन प्लान लॉन्च किया है। इतनी कम कीमत का प्लान लॉन्च करने से नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसी स्ट्रीमिंग सर्विसेज के लिए कंपटीशन बढ़ गया है। इस प्लान को सिर्फ एक डिवाइस पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा एक साथ चार डिवाइस पर स्ट्रीम करने के लिए फैमिली प्लान भी लॉन्च किया गया है, जिसके लिए नवासी रुपये प्रति महीने का भुगतान करना होगा। खबर के चलते पच्चीस अप्रैल को R I L का शेयर आधा फीसदी से ज़्यादा चढ़कर दो हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर बंद हुआ और शेयर का इंटरडे हाई दो हज़ार नौ सौ पैंतीस रुपये पचानवे पैसे का था। सोलहवीं खबर, ITC ने अपने होटल बिजनेस के डीमर्जर के प्रस्ताव को मंजूरी देने के लिए छह जून को शेयरधारकों की मीटिंग बुलाई है, जो कि सुबह साढ़े दस बजे इलेक्ट्रॉनिक मोड के जरिए होगी। बाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को जारी N C L T की कोलकाता बेंच के निर्देश के मुताबिक शेयरधारकों की यह मीटिंग बुलाई गई है। डीमर्जर की इस प्रक्रिया को स्टॉक एक्सचेंजों की ओर से पहले ही एन ओ सी दी जा चुकी है। खबर के चलते पच्चीस अप्रैल को ITC का शेयर करीब दो फीसदी की बढ़त के साथ चार सौ सैंतीस रुपये अस्सी पैसे के भाव पर बंद हुआ था। सत्रहवीं खबर, Happiest Minds टेक्नोलॉजीज ने नोएडा की प्योर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी सात सौ उनासी करोड़ रुपए तक की रकम में खरीदने की योजना का ऐलान किया है। यह अधिग्रहण शेयर परचेस एग्रीमेंट के जरिए किया जाएगा, जिसके बाद प्योर सॉफ्टवेयर इस कंपनी की सौ फीसदी हिस्से वाली सब्सिडरी कंपनी बन जाएगी। अधिग्रहण की खबर से पच्चीस अप्रैल को Happiest Minds का शेयर करीब एक चौथाई फीसदी की बढ़त के साथ आठ सौ इक्कीस रुपये पचपन पैसे के भाव पर बंद हुआ। हालांकि शेयर का इंटरडे हाई आठ सौ अड़तीस रुपये पैंसठ पैसे था। अठारहवीं खबर, बुधवार चौबीस अप्रैल को हुई ब्लॉक डील के जरिए कैनेडियन पेंशन प्लान इन्वेस्टमेंट ने Delhivery के दो करोड़ चार लाख शेयरों की बिकवाली की है। चार सौ चौवालीस रुपये तीस पैसे के दाम पर स्मॉलर कैप वर्ल्ड फंड ने एक करोड़ अड़तीस लाख शेयरों की खरीदारी की है। वहीं कैपिटल ग्रुप और फिडेलिटी इन्वेस्टमेंट्स भी खरीदारों की सूची में शामिल है। ब्लॉक डील की जानकारी सामने आने के बाद पच्चीस अप्रैल को Delhivery के शेयर में करीब पौने तीन फीसदी की बढ़त के साथ चार सौ साठ रुपये पचास पैसे के दाम पर कारोबार का अंत हुआ। उन्नीसवीं खबर, देश की सबसे बड़ी गैस मार्केटिंग कंपनी GAIL ने ग्लोबल एल एन जी ट्रेडर बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है, क्योंकि मार्केट में हो रहे विस्तार से बिजनेस के नए मौके खुल रहे हैं। दो हज़ार तीस तक कंपनी की अपने एल एन जी वॉल्यूम को दो गुना करने की योजना है, जिसके तहत गैर भारतीय ग्राहकों को सेवाएं देने की भी कंपनी की योजना है। खबर के चलते पच्चीस अप्रैल को GAIL का शेयर करीब एक चौथाई फीसदी की बढ़त के साथ दो सौ सात रुपये पिचानवे पैसे के भाव पर बंद हुआ। बीसवीं खबर, वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस की चौथी तिमाही के नतीजों के साथ Axis Bank के बोर्ड ने पचपन हजार करोड़ रुपए की पूंजी जुटाने को मंजूरी दे दी है। ये पूंजी कर्ज और इक्विटी जैसे कई इंस्ट्रूमेंट्स के जरिए जुटाई जाएगी, जिसमें विदेशी और घरेलू करेंसी में कर्ज भी शामिल है। इसके अलावा करीब साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए की मार्केट कैप के साथ वैल्यू के हिसाब से Axis Bank Kotak बैंक को पछाड़ देश का चौथा सबसे बड़ा और निजी क्षेत्र में तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन गया है। खबर के चलते पच्चीस अप्रैल को Axis Bank का शेयर छह फीसदी के उछाल के साथ ग्यारह सौ सत्ताईस रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। इक्कीसवीं खबर, शुक्रवार छब्बीस अप्रैल को Rossell India के शेयर में कारोबार के शुरुआती एक घंटे में बीस फीसदी का ऊपरी सर्किट लग गया था। दरअसल कंपनी को एन सी एल टी की कोलकाता बेंच से अपने एरोस्पेस एंड डिफेंस कारोबार के डीमर्जर की मंजूरी मिल गई है। कंपनी रोजल टेक्सिस लिमिटेड यानी आर टी एल के नाम से अपना एरोस्पेस एंड डिफेंस कारोबार ऑपरेट करती है। Rossell India के दो कारोबार हैं। रोजल टी डिवीजन के जरिए ये कंपनी चाय की खेती, मैन्युफैक्चरिंग और बिकवाली करती है। वहीं रोजल टेक्सिस डिवीजन के जरिए डिफेंस और एरोस्पेस कारोबार ऑपरेट करती है। इस डीमर्जर के लिए एक अप्रैल दो हज़ार तेईस की तारीख तय की गई है। छब्बीस अप्रैल को Rossell India का शेयर बीस फीसदी के ऊपरी सर्किट पर चार सौ अड़सठ रुपये पैंतीस पैसे के भाव पर बंद हुआ। बाईसवीं खबर, Indo Count ने ग्लोबल होम फैशन ब्रांड वामसुता के अधिग्रहण की घोषणा की है। Indo Count का अमेरिकी कंपनी बियॉन्ड से एक दशमलव शून्य दो पाँच करोड़ डॉलर की रकम में यह सौदा तय हुआ है। आपको बता दें कि वामसुता लग्जरियस बेड, बाथ और अन्य होम फैशन प्रोडक्ट्स बनाती है। इस अधिग्रहण से Indo Count का ब्रांड पोर्टफोलियो मजबूत होगा और प्रीमियम मार्केट सेगमेंट में कंपनी की स्थिति में सुधार होगा। अधिग्रहण की खबर से बाईस अप्रैल को Indo Count का शेयर करीब ढाई फीसदी चढ़कर तीन सौ चौरासी रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। तेईसवीं खबर, इंश्योरेंस रेगुलेटर IRDAI ने हेल्थ इंश्योरेंस को लेकर बड़ा फैसला किया है। असल में IRDAI ने हेल्थ इंश्योरेंस यानी स्वास्थ्य बीमा लेने के लिए उम्र सीमा हटा दी है। अब पैंसठ साल से ज्यादा उम्र के लोग भी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकेंगे। इससे बुढ़ापे के दौरान लोगों को इलाज में बड़ा सहयोग मिलेगा। पुरानी गाइडलाइंस के मुताबिक नई हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी सिर्फ पैंसठ साल की उम्र तक ही खरीदी जा सकती थी, लेकिन अब इससे ज्यादा उम्र के लोग भी पॉलिसी खरीद सकेंगे। IRDAI के नए नियम एक अप्रैल से लागू हुए हैं। इसके गजट नोटिफिकेशन में कहा गया है कि बीमा कंपनियों को अब ऐसे हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट बनाने होंगे जो कि हर उम्र के लोगों पर लागू होते हों। साथ ही कंपनियों को सीनियर सिटीजन्स, स्टूडेंट्स, बच्चे और मदरहुड को ध्यान में रखते हुए भी प्रोडक्ट लाने होंगे। IRDAI ने कहा है कि पहले से किसी बीमारी से जूझ रहे लोगों के हिसाब से भी कंपनियों को बीमा पॉलिसी लानी होगी। नए नियम आने से बाईस अप्रैल को ICICI Lombard का शेयर मजबूत बाजार में भी करीब एक चौथाई फीसदी गिरकर एक हजार छह सौ छियासी रुपये पर, लेकिन जी आई सी का शेयर पौने दो फीसदी की मजबूती के साथ तीन सौ तीस रुपये पैंतीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुक करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा है ऑन the radar के जरिए, और आपको ले चलते हैं पहली खबर की तरफ। सोमवार बाईस अप्रैल को GSPL के शेयर में कारोबार के शुरुआती पांच मिनटों में ही बीस फीसदी का निचला सर्किट लग गया था और शेयर तीन सौ दो रुपये पंद्रह पैसे तक फिसल गया था। असल में तेल गैस सेक्टर के रेगुलेटर पी एन जी आर बी ने कंपनी के हाई प्रेशर नेटवर्क की दर चौंतीस रुपये प्रति एम एम बी टी यू से सैंतालीस फीसदी घटाकर अठारह रुपये दस पैसे प्रति एम एम बी टी यू कर दी है। इसके विपरीत कंपनी ने दरें चौंतीस रुपये प्रति एम एम बी टी यू से बढ़ाकर पचास रुपये सतहत्तर पैसे प्रति एम एम बी टी यू करने की अर्जी दाखिल की थी। कारोबार के अंत में शेयर उन्नीस फीसदी से ज्यादा गिरकर तीन सौ पांच रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। दूसरी खबर, सोमवार बाईस अप्रैल को Ramakrishna Forgings का शेयर पौने सात फीसदी गिरकर सात सौ बीस रुपये दस पैसे तक लुढ़क गया था। दरअसल इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने वाली अमेरिकी कंपनी टेस्ला ने पावर ट्रेन कंपोनेंट सप्लाई को पहले दी गई मंजूरी को अब होल्ड पर डाल दिया है। अठारह अप्रैल को कंपनी को ई वी कंपोनेंट सप्लाई करने के लिए मंजूरी मिली थी। कारोबार के अंत पर शेयर करीब साढ़े तीन फीसदी गिरकर सात सौ पैंतालीस रुपये के स्तर पर बंद हुआ था।
तीसरी खबर, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल यानी एन सी एल टी ने Essel Group के चेयरमैन सुभाष चंद्रा के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने की अर्जी को मंजूर कर लिया है। ये अर्जी Indiabulls Housing Finance की ओर से दाखिल की गई है। दरअसल Indiabulls Housing Finance ने विवेक इंफ्राकॉन नाम की एक कंपनी को कर्ज दिया था और इस कर्ज के लिए सुभाष चंद्रा गारंटर बने थे। कर्ज के एन पी ए होने के बाद Indiabulls Housing Finance ने सुभाष चंद्रा के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया के लिए एन सी एल टी में आवेदन किया था, जिसको स्वीकार कर लिया गया है। खबर के चलते तेईस अप्रैल को Indiabulls Housing Finance का शेयर करीब डेढ़ फीसदी चढ़कर एक सौ चौहत्तर रुपये पर बंद हुआ। छब्बीस अप्रैल को खबर आई कि दिवालिया कोर्ट यानी एन सी एल टी ने एस्सेल समूह की दो और कंपनियों Primcom media distribution ventures limited और एस्सेल होम्स प्राइवेट लिमिटेड के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने की अर्जी को मंजूरी दे दी है। दरअसल समूह की एक और कंपनी जीनेक्स रियलटेक प्राइवेट लिमिटेड ने दो सौ साठ करोड़ रुपए के भुगतान पर डिफॉल्ट कर दिया है, जहां इन दोनों कंपनियों ने कॉरपोरेट गारंटी दे रखी थी। ये अर्जी भी Indiabulls Housing Finance की ओर से ही दी गई है। छब्बीस अप्रैल को Indiabulls Housing Finance का शेयर करीब एक चौथाई फीसदी की बढ़त के साथ एक सौ सत्तर रुपये पिचासी पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। चौथी खबर, एम एन एम फाइनेंशियल्स की नॉर्थ ईस्ट की एक ब्रांच में डेढ़ सौ करोड़ रुपए के फ्रॉड का मामला सामने आया है। इस घोटाले के चलते कंपनी ने मंगलवार तेईस अप्रैल को जारी होने वाले वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस की चौथी तिमाही के नतीजों को टाल दिया है। कंपनी के तिमाही नतीजे अब तीस मई को जारी होंगे। आपको बता दें कि फ्रॉड का यह मामला रिटेल सेगमेंट में व्हीकल लोन में के वाई सी में गड़बड़ी से जुड़ा है। कंपनी के मुताबिक फ्रॉड के मामले की जांच जारी है, जिसमें कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। खबर के चलते तेईस अप्रैल को एम एन एम फाइनेंशियल का शेयर साढ़े पांच फीसदी गिरकर दो सौ तिरसठ रुपये पैंतालीस पैसे पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर दो सौ छप्पन रुपये पचास पैसे तक भी फिसल गया था। पांचवी खबर, बैंकिंग रेगुलेटर आर बी आई ने प्राइवेट सेक्टर के Kotak Mahindra Bank के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की है। आर बी आई ने बैंक की ओर से मोबाइल और ऑनलाइन बैंकिंग के जरिए नए ग्राहक जोड़ने पर रोक लगा दी है। साथ ही नए क्रेडिट कार्ड जारी करने पर भी रोक लगा दी गई है। आर बी आई ने नियमों की अनदेखी के चलते ये फैसला लिया है। और रिजर्व बैंक ने यह कार्रवाई बैंक के दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस के I T system में जांच के बाद की है, जिसमें बैंक को लेकर गंभीर चिंताएं उठी हैं। इस जांच के मुताबिक मजबूत I T infra की गैर मौजूदगी में बैंक की डिजिटल बैंकिंग को अक्सर और बड़े आउटेजेस का सामना करना पड़ रहा है। खबर आने के बाद गुरुवार पच्चीस अप्रैल को Kotak Mahindra Bank का शेयर पौने ग्यारह फीसदी गिरकर एक हज़ार छह सौ पैंतालीस रुपये पर बंद हुआ था और दिन के दौरान शेयर ने सोलह सौ दो रुपये के बावन हफ्ते के निचले स्तर को भी छुआ था। छठी खबर, बैंकिंग रेगुलेटर आर बी आई ने I I F L finance के स्पेशल ऑडिट की शुरुआत कर दी है। कंपनी की ओर से स्टॉक एक्सचेंजेस को दी गई जानकारी के मुताबिक मंगलवार तेईस अप्रैल से आर बी आई के आदेश के अनुसार स्पेशल ऑडिट शुरू हुआ है और स्पेशल ऑडिट टीम को कंपनी पूरा सहयोग कर रही है। खबर के चलते चौबीस अप्रैल को I I F L finance का शेयर करीब एक चौथाई फीसदी गिरकर चार सौ नौ रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। सातवीं खबर, तेईस अप्रैल को खबर थी कि food regulator F S S A I की ओर से Nestle इंडिया के साथ साथ अन्य बेबी फूड कंपनियों के प्रोडक्ट्स की जांच की जाएगी। इसके लिए F S S A I ने बाजार से सैंपल कलेक्शन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। F S S A I की ओर से बेबी फूड कंपनियों के प्रोडक्ट्स में अतिरिक्त चीनी और नमक की भी जांच होगी। खबर के चलते तेईस अप्रैल को Nestle इंडिया का शेयर करीब पौने दो फीसदी चढ़कर दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर दो हजार चार सौ पच्चीस रुपये पचानवे पैसे तक भी फिसल गया था। तो कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की सारी बड़ी खबरें हमने आपके सामने रख दी हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्टार्टअप से जुड़ी खबरों की स्टार्टअप अपडेट में, और चलते हैं पहली खबर की तरफ। साल दो हज़ार चौबीस की पहली तिमाही यानी जनवरी मार्च दो हज़ार चौबीस के दौरान भारतीय स्टार्टअप्स को दो दशमलव तीन अरब डॉलर की फंडिंग मिली है। हालांकि तिमाही के दौरान फंडिंग की रकम पिछले साल की समान अवधि के दो दशमलव चार अरब डॉलर से तीन दशमलव एक फीसदी कम है। हालांकि मासिक आधार पर दूसरे महीने लगातार फंडिंग की वैल्यू में सुधार देखने को मिला है। Data analytics company global data की रिपोर्ट के मुताबिक इस दौरान डील संख्या दो सौ चौरानवे से दो फीसदी घटकर दो सौ अठासी रही। तिमाही के दौरान देश में दो नए स्टार्टअप्स यूनिकॉर्न बने हैं, एक ओला कृत्रिम और दूसरा fintech software as a service यानी सास फर्म परफियोस। एक अरब डॉलर या ज्यादा वैल्यूएशन वाले स्टार्टअप्स को यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल होता है। दूसरी खबर, एडटेक स्टार्टअप बायजूस के फाउंडर और सी ई ओ बायजू रविंद्रन ने कर्मचारियों को मार्च की सैलरी देने के लिए अपनी व्यक्तिगत क्षमता में बाजार से कर्ज उठाया है। कर्मचारियों के आंशिक वेतन भुगतान पर पच्चीस से तीस करोड़ रुपए के बीच खर्च होने का अनुमान है। कर्मचारियों के खाते में शनिवार बीस अप्रैल को वेतन जमा किया गया है। शिक्षकों और सबसे कम वेतन वाले कर्मचारियों को सौ फीसदी भुगतान किया गया है। चौबीस अप्रैल को खबर थी कि एन सी एल टी की बेंगलुरु बेंच ने एडटेक कंपनी बायजूस के राइट्स इशू से जुड़े मामले की सुनवाई को छह जून तक के लिए टाल दिया है। हालांकि नकदी की दिक्कत से जूझ रही कंपनी को एन सी एल टी से राइट्स इशू की रकम इस्तेमाल करने की मंजूरी मिलने की उम्मीद थी, जिससे पंद्रह हजार कर्मचारियों को सैलरी का भुगतान किया जा सके। कंपनी का मासिक वेतन खर्च चालीस से पचास करोड़ रुपए है। तीसरी खबर, पंद्रह महीने के लंबे इंतजार के बाद फिनटेक फर्म पेयू को पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में काम करने और नए व्यापारियों को फिर से जोड़ना शुरू करने के लिए बैंकिंग रेगुलेटर आर बी आई से सैद्धांतिक मंजूरी मिल गई है। जनवरी दो हज़ार तेईस में आर बी आई ने जटिल कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर के कारण पेयू को पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में काम करने के आवेदन को वापस कर दिया था और नए व्यापारियों को शामिल करने से रोक दिया था। ऐसी ही रोक Paytm, रेजरपे और कैशफ्री पर भी लगाई गई थी, पर दिसंबर दो हज़ार तेईस में रेजरपे और कैशफ्री को दोबारा मंजूरी मिल गई थी, पर Paytm अभी भी इंतजार कर रही है। चौथी खबर, वॉलमार्ट के मालिकाना अधिकार वाली फोनपे ने पिछले एक साल में अपनी सब्सिडरी कंपनियों में आठ सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का निवेश किया है। कंपनी ने इंश्योरेंस ब्रोकिंग, वेल्थ मैनेजमेंट और हाइपर लोकल ई कॉमर्स कारोबार को बढ़ाने के लिए यह निवेश किया है, जिसमें से आधी से ज्यादा रकम यानी चार सौ छब्बीस करोड़ रुपए का निवेश फोनपे इंश्योरेंस ब्रोकिंग सर्विसेज में किया गया है। इससे साफ संकेत मिलते हैं कि कंपनी अपने इंश्योरेंस कारोबार को लेकर काफी बुलिश है। रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज यानी आर ओ सी से मिली जानकारी के मुताबिक कंपनी ने इंश्योरेंस ब्रोकिंग का लाइसेंस मिलने के बाद से इस कारोबार में एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का इक्विटी निवेश किया है। हालांकि पिछले एक साल में कंपनी ने फोन पे वेल्थ ब्रोकिंग नाम की सब्सिडरी में भी दो सौ सतासी करोड़ रुपए का निवेश किया है। पांचवी खबर, सॉफ्टबैंक, टी पी जी और एम एंड एम के समर्थन वाली बेबी प्रोडक्ट्स बनाने वाली दिग्गज कंपनी फर्स्ट क्राई ने IPO के जरिए पचास करोड़ डॉलर की रकम जुटाने से जुड़े दस्तावेज वापस ले लिए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक मार्केट रेगुलेटर सेबी ने कंपनी के फाइनेंशियल्स की जानकारी साझा करने को लेकर सवाल खड़े किए हैं, जिस वजह से कंपनी ने यह कदम उठाया है। आपको बता दें कि फर्स्ट क्राई की पेरेंट कंपनी ब्रेन बीस ने दिसंबर दो हज़ार तेईस में IPO के लिए सेबी के पास अर्जी दाखिल की थी। फ्रेश इशू के जरिए कंपनी की साढ़े इक्कीस करोड़ डॉलर और ओ एफ एस के जरिए तीस करोड़ डॉलर जुटाने की योजना है। छठी खबर, online food delivery company Swiggy के शेयरधारकों ने एक दशमलव दो अरब डॉलर का IPO लाने को मंजूरी दे दी है। इस इशू के जरिए कंपनी की दस हजार चार सौ चौदह करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। एक रिपोर्ट के मुताबिक तेईस अप्रैल को हुई स्विगी की ए जी एम में IPO को लेकर एक स्पेशल रेजोल्यूशन पारित किया गया है। फ्रेश इशू के जरिए कंपनी की करीब तीन हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपए और ओ एफ एस के जरिए छह हज़ार छह सौ चौंसठ करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। माना जा रहा है कि स्विगी का IPO इसी साल आ सकता है, जिसके लिए कंपनी ने सेबी के पास कॉन्फिडेंशियल रूट के जरिए दस्तावेज जमा भी कर दिए हैं। तो इसी के साथ वक्त हो गया है आपसे इजाज़त लेने का। इस हफ्ते का शो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर शेयर करें। तो अगले शनिवार की शाम को आपसे फिर मुलाकात होगी इसी समय नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. लेकिन चलते चलते एक ज़रूरी बात, अब आप Money9 की ऐप पर पर्सनल फाइनेंस से जुड़ा कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। अगर आपको स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स या टैक्स से रिलेटेड कुछ जानना है तो आप अपने एक्सपर्ट से सीधे पूछ सकते हैं। आप इंग्लिश, तेलुगु, कन्नड़, मराठी, गुजराती और बांग्ला में से किसी भी भाषा में सवाल पूछ सकते हैं सिर्फ Money9 के सुपर ऐप पर। और अगर आपने अभी तक Money9 के सुपर ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए। समय हो गया आपसे विदा लेने का। नमस्कार, शुभ रात्रि।